Hello everyone, welcome to my lunch cooking blog.
जय गणेश सभी को गणेश चौथ की ढेर सारी शुभकामनाएँ।
हमारी भी लो। हमारी भी लो।
तो देखिए प्रभु की पूजा का इंतज़ाम हो गया तो मैं यहाँ पे कर रही हूँ गणेश चौथ की पूजा।
हमारी भी लो।
तो आप लोग भी आ जाइए पूजा करने के लिए। तो सभी को गणेश चौथ की ढेर सारी शुभकामनाएँ, प्रभु जी के दर्शन कर लीजिए। आप लोग सकट चौथ की ढेर सारी शुभकामनाएँ। Hello hello, welcome to my lunch cooking blog. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। तो हैप्पी सकट चौथ सभी को और गणेश जी के दर्शन कर लीजिए हमारे और हाथ सकट सकट चौथ की पूजा करने की कहा जैसी गंगणपति महालक्ष्मी सरस्वती गणेशाय नमो नमः। बोलो गणेश जी महाराज।
महाराज की जय। आप लोग बताइएगा आप लोग कैसे करते हैं? मैं जैसे करती हूँ मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए भोग की थाली मैंने तैयार की है, जिसमें कि कटोरी में है बथुआ, शकरकंदी, लड्डू और गुड़, तिल, गजक और बहुत सारे लड्डू और ये है हमारे केले, फल और यहाँ पे हमारे गणेश जी विराजमान हो गए हैं।
लो तुम्हारी वजह से देखो मेरा वीडियो नहीं बन पा रहा सही, अंधेरा बहुत लग रहा है।
तो चलिए हम लोग पूजा करते हैं और गणेश जी से कठे प्रार्थना करते हैं सभी की खुशहाली के लिए। और ये देखिए हमारे राम जी की फ़ोटो कितनी प्यारी है।
सुसु करी है इन्होंने, जूते में सब लगी हुई है। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देवाय सर्वकालेषु सर्वदा विघ्नहर्ता मंगलकर्ता श्री गणपति महाराज रिद्धि सिद्धि संग लिए महालक्ष्मी सरस्वती गणेशाय नमो नमः।
शुभ लाभ। तो यहाँ पर देखिए हम आपको दिखाते हैं, ये है हमारी भोग की थाली और भोग की थाली में देखिए क्या क्या है। तो हम आपको दिखाने जा रहे हैं। तो ये देखिए ये है हमारी थाली में शकरकंदी, ये है बथुआ और लड्डू।
ये देखिए ये चावल के लड्डू है, ये तिल के लड्डू है, गुड़ वाले, रामदाने के लड्डू, गजक, गुड़ और काले तिल और ये काले तिल के लड्डू। इन्हीं से पूजा होती है। मेन काला तिल और गुड़ होता है।
नीचे बैठो थोड़ा।
गणेश जी को आज चढ़ता है और
नीचे बैठ।
ये देखिए ये है शकरकंदी, स्वीट पोटैटो और
चढ़ेगा। यहाँ पे देखिए लैया का लड्डू है, ये है बथुआ। बथुआ का महत्व बहुत बड़ा है। तो अभी हम कथा सुनाएँगे, बहुत अच्छी कथा है इसकी, जिसको सुनना हो प्लीज कमेंट करिएगा, तो मैं इसके ऊपर एक अलग से वीडियो बनाऊंगी। तो चलिए आज की पूजा स्टार्ट करते हैं। तो सभी को सकट चौथ की ढेर सारी शुभकामनाएं। Hello hello, welcome to my lunch cooking blog. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे और मजे में होंगे। तो हैप्पी सकट चौथ सभी को और गणेश जी के दर्शन कर लीजिए हमारे। गणेश जी को मोदक पसंद है तो मोदक में इतने सारे लड्डू हैं, देख सकते हैं। मोदक गणेश जी को मोदक बहुत पसंद आता है, तो इतने सारे मोदक हैं, कई तरीके के हैं। और चलिए पूजा स्टार्ट करते हैं।
सर्वप्रथम हम गणेश जी का स्नान कराएंगे, क्योंकि अभी अभी हमने स्थापना की है इनको। तो चलिए हम जल से स्नान कराते हैं। तो सबसे पहले हम स्नान करा दिए हैं और गणेश जी को हल्का हल्का सा पानी रिच रिच करके और थोड़ा सा टीका लगाते हैं। तो यहाँ पे हमने इनको कर दिया है तिलक का अभिषेक और रोली, चावल, अक्षत सब लगा करके अच्छे से उनका अभिषेक करेंगे, फिर फूल चढ़ाएँगे। तो फूलम पुष्पम समर्पयामि। तो प्रभु जी हमारे द्वारा की गई पूजा को स्वीकार करिएगा। इसी भावना के साथ पूजा स्टार्ट करते हैं। आप लोग बताइएगा किस तरह से करते हैं। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश लिखना ना भूलिएगा। तो आज सकट चौथ का बहुत ही बड़ा त्यौहार है। सकट चौथ मतलब संकट में सहाय। और यहाँ पे देखिए हम ये बथुए के छोटे छोटे लड्डू चढ़ाएँगे अभी।
दिखा रही हो? दिख रहा है जी?
और सबसे
ये
इसमें साफ़ साफ़
पहले ये देखिए हमने बना लिया है इस तरह से लड्डू।
है ये है देखिए बथुआ बथुए का पाँच लड्डू हम चढ़ाएँगे भगवान को। तो मैं बना रही हूँ एक और इसमें ये हम गुड़ मिला देंगे थोड़ा सा इस तरह से और इसको हम मिक्स कर देंगे और इसे बनाएँगे हम पाँच लड्डू। ये देखिए इस तरह से रख के ये एक और ये हो गया है दूसरा और ये हो गया है
मैंने
चुप रहो। तीसरा और ये हो गया है चौथा लड्डू, ये देखिए, और हो गया है ये पांचवा लड्डू, ये देखिए। तो ये पाँच लड्डू हैं जो कि चढ़ाने हैं भगवान को। तो चलिए हम्म, तो सबसे पहले हम गणेश जी को चढ़ाएँगे ये बथुए का लड्डू।
पाँच लड्डू।
तो गणेश जी महाराज की स्वीकार करो।
जय।
ये एक दो तीन चार और ये हुए पाँच।
छह।
पाँच लड्डू हो गए। अब हम चढ़ाएँगे काले तिल के लड्डू। तो अभी हमें काले तिल चढ़ा
और यहाँ पे चढ़ा रहे हैं, देखिए है चावल के लड्डू और ये पांच शकरकंदी हम चढ़ाएँगे। और इस तरह से देखिए तो भोग लगेगा प्रभु का और ये लैया के लड्डू और ये भगवान का फूल बार बार गिर रहा है, पता नहीं क्या संकेत कर रहे हैं। तो चलिए जो भी संकेत कर रहे हो गणेश जी अच्छे कर रहे हो। तो चलिए यहाँ पे काले तिल और गुड़ चढ़ा देते हैं और ये हम गजक चढ़ा दिए हैं और यहाँ पे फल चढ़ा देते हैं, क्योंकि ज़्यादा हम चढ़ाएँगे ना तो यहाँ पर भर जाएगा, स्पेस नहीं रहेगा, इसलिए देखिए हमने चढ़ा दिया। कैसे लग रहे हैं हमारे गणेश जी, बहुत प्यारे लग रहे हैं भोग के साथ में। ये देखिए कितने सुंदर, कितने सुंदर लग रहे हैं। ये देखिए कितने प्यारे लग रहे थे। और यहाँ पर ये आ चुके हैं, बैठ गए हैं पूजा अर्चना करने के लिए और यहाँ पे हमारी पूजा हो रही है। तो वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देवाय सर्वकालेषु सर्वदा। और विघ्न हर्ता मंगल करता श्री गणपति महाराज रिद्धि सिद्धि संग लिए शुभ लाभ संग लिए पूरन की जो का। तो सभी व्यूअर्स को खूब सारा आशीर्वाद दीजिए गणेश जी और सभी के घर धन्य धान्य से भर दीजिए। तो यहाँ पे हम हस्बैंड से भी पूजा करा लिए और इन्हीं से हम आरती करवा रहे हैं। हम तो बाद में सुहाग भी लेंगे, तो हमें गौर की पूजा भी करनी है। तो मैंने यहाँ पे टीका बिंदी कर दिया था, अब इनकी बारी थी, इन्होंने भी कर दिया है। तो चलिए अब करने जा रहे हैं ये आरती। तो चलिए सभी लोग आरती पढ़ेंगे और पूजा अच्छे से करेंगे। और मेरा व्रत तो तभी पारण करेंगे जब हम चंद्रमा को देखेंगे, क्योंकि अभी तो शाम के सात बज रहे हैं और यहाँ पे हम अपने पतिदेव से पूजा करा रहे हैं और फिर शाम को चंद्रमा देख करके अर्घ देंगे। चंद्रमा को अर्घ देने के बाद ही कुछ पारण करेंगे। उसके बाद अभी मुझे भोग का सामान बनाना, मतलब मुझे खाना बनाना है अभी। तो चलिए इसका बाद का वीडियो देखना ना भूलिएगा। उम्मीद करते हैं आपको आज का ब्लॉग पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड कमेंट करिएगा। तो सभी को हैप्पी गणेश चौथ और ढेर सारी शुभकामनाएं। तो इसके बाद का वीडियो ज़रूर देखिएगा क्योंकि उसमें मैंने पूरा पकवान बनाया है। Bye bye.